हेलो फ्रेंज प्रभात इनकीजिया के यूट्यूब चानल में आपका स्वागत है फ्रेंज इतना अच्छा अध्रक आपको मिल जाए तो क्या अच्छी बात है देखिए जिए कितना फाइनली चॉप किया है और इसके इलावा आपको ऐसा लसन कटावा जो इतना अच्छे ढंक से काटा गया हो चॉप किया हो मिल जाए और भी अच्छी बात है ना दोस्तों है के ने और ये मेन चीज़े हैं जो किचिन में यूज होती हैं और इसके इलावा प्यास भी आपको ऐसा कटावा मिल जाए तो इससे बढ़िया और क्या होगा बिल्कुल आपके लिए ये मेन चीजें हैं जो हमारे हर किचन में यूज होती हैं और वो फाइनली चॉप बिल जाएं और वो भी फेस्टिवल्स के डेस हो या नॉर्मल डेस हो आप केस्ट को बुला रहे हो इतना अच्छा टमाटर आपको चॉप किया हुआ घर में ही मिल जाए तो इससे बढ़िया और कुछ नहीं मैं तो यही फ्रेंड्स सोचती हूँ इसलिए मैं आज आपके लिए एक हैंडी चॉपर का रिव्यू लेकर आई हूँ सबसे पहले हम मद्रक डाल लेते हैं इसमें और चॉपर को इस ठंक से बंद कर लीजिए ठीक है दोस्तो और इसके हैंडल को फुल करना है दो तीन दफा और बहुत अच्छा आपको रिजर्ट मिलेगा फ्रेंड्स आपको खूल के दिखा देते हैं कितने अच्छे ठंक से चॉप हुआ है कितना अच्छा है कितना पाइली चॉप हुआ है जैसे मैं आपको पहले दिखा रही थी ठीके दोस्तो वैसा ही है देख लीजे दोस्तो कितना अच्छा चॉपर है ये आये फ्रेंज हम प्यास को चॉप करते हैं आप इसको उसी धंग से डाल लेजिए चॉपर में और फिर उसी धंग से लिट को बंद कर लेजिए टाइकली दोस्तों ये बहुत असान है फिर से आपने हैंडल को वैसे ही पुल करना है देखिए लोड़ सो ये चॉप हो रहा है आप देख सकते हैं इसमें चॉप करने में जादा टाइम भी नहीं लगेगा बहुत चल्दी हो जाता है ये बहुत ही अची चीज़ आपकी किचन के लिए और बहुत हल्फुल है फिर साथ में आपको ये भी बताती चलूँ ये मेरा खुद का ही प्रोड़क्ट है ये कोई एड़टाइजमें नहीं है ठीक है दोस्तो और मैं इसलिए आपको इसके बारे में बता रही हूँ कि ये बहुत अच्छा है और ये मैं सोचती हूँ हर किचन में होना चाहिए क्योंकि बहुत हल्फुल चीज़ है ठीक है दोस्तो अब इसका रिजर्ट भी देख लेते हैं ये देख लीजिए प्याज कितने अच्छे दंग से चॉप हुआ है है ना दोस्तो कितना अच्छा है ये चली फिर इसी दंग से हम टमाटर को भी चॉप कर लेते हैं फाइनली ठीक है हमने चॉपर में डाल दिया और उसी दंग से आप के आपको बंद करके और चॉप कीजिएगा जैसे आपको मैंने सिखाया था और आपको देखिएगा कितना अच्छा रिजर्ट भी देगा कितना फाइनली टमाटर चॉप हुआ है हमारा है ना दोस्तो इसके ब्लेट्स बहुत अच्छे हैं और कैप बंद करके फिर से हम इसी दंग से खीचेंगे इसको ठीके दोस्तो देखी सकते हैं आप कितने अच्छे दंग से चॉप हो रहे है आपको और क्या चाहिए इतना अच्छा लसन कटा वाद फाइनली चॉप मिल जाए तो और क्या चाहिए है ना दोस्तो अब आपको इसका रिजल्ट भी दिखा देते हैं कैसे चॉप हो है यह देख लीजिए आपको इसको दो तीन दफा ऐसे खोल के देखना पड़ेगा और देखिए अब कितने फाइनली चॉप हो गया बहुत मैं ऐसा ही चाहिए था है ना दोस्तों कितना अचा चॉपर है यह देखिए फ्रेंट्स ही मैंने एमाजॉन से ओडर किया था और इसका एमार्पी 745 रुपीज है लेकिन आमे 345 रुपीज का अब भी आपको गी मिल जाएगा ठीक है फ्रेंस इसको खोलते हैं चलें दोस्तो फ्रेंस पिजिन कंपनی का कहना है कि अनभेकेबल ABC प्लास्टिक से इसकी बॉड़ी बनी है और ये लॉग लास्टिंग यूज़ के लिए बना है इसका कलर ग्रीन है फ्रेंस आप देख सकते हैं फ्रेंस आप देखी सकते हैं इसमें 5 granite design है आप देखी सकते हैं जो किhy स्ट और फ्रिंज मैं आपको बता देती हूँ, इस चॉपर की हाइट 5.5 इंचिस की है, और 5.5 इंचिस का इसका डायमीटर है, और एम्टी वेट इसका अल्मोस्ट 250 ग्राम्स का है, ठीके दोस्तों? फ्रिंज अगर आप शोकीन है, किसम किसम की चटनिक खाने का आपको शोक है, और किसम किसम का सालेड बनाते हैं, तो ये चॉपर आपका बहुत काम आएगा, ये बहुत अच्छा है, एक तो ये हैंडी चॉपर है, और कहीं भी आप किचन में इसको रख सकते हैं, और इसका किसम का भी जब चाहें, कैसा भी सैलेड बना सकते हैं, इसके जाद, ठीकिये फ्रेंज्ट कर दो कर दो प्लास्टिक विसकर भी मिलता है जिससे आप एक को बीट कर सकते हैं आप लसी बना सकते हैं आप कुछ भी उसके साथ यूज कर सकते हैं किसम किसम के डिप बना सकते हैं ठीक है फ्रेंज ये बहुत आपके काम आएगा आपके घर में फ्रेंज इसमें चॉप करना बहुत ही असान है इसमें यूनिक जो स्ट्रिंग फंक्चन है उसको बस string को आपको खीचना और चोड़ना है और वो बहुत easy कर देता है vegetables और fruits को असानी से chop करना ठीक है friends मैं आपको आज इसके बारे में इसलिए बता रहे हूँ हमेशा ही अच्छी चीज़ों को मैं share करती हूँ और मैं recommend करती हूँ आप इसको लीजिएगा अगर आप एक अच्छा chopper चाहते हैं तो आप इसी company का खरीदना क्यूंकि मुझे तो ये बहुत पसंद आया और आपको भी बहुत पसंद आएगा और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को like, share, subscribe जरूर कीजिएगा और अपनी लाइफ को enjoy कीजिए दोस्तों ठीके फ्रेंद्स झाल